हेलो दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी madgaon express नाम की मूवी को देखकर लौट कर आया हूँ। दो घंटे बीस बाईस मिनट के आसपास की मूवी की लेंथ है। एंड let me tell you दोस्तों भाई, इस फिल्म में जो मैंने सबसे ज़्यादा एंजॉय किया वो है मूवी की कॉमेडी। काफ़ी मज़ा आता है एंड दो तीन सीन्स तो पर्टिकुलरली ऐसे हैं जिनको देखकर तो मतलब मज़ा ही आ जाता है। एंड उनके बारे में मैं कहना चाहता हूँ खास तौर पर पहला सीन वो था जब Pratik Gandhi का कैरेक्टर कोकेन से भरे उस बेड पर गिरता है एंड फिर जो वहाँ पर ब्लंडर होता है, उसके बाद जो मूवी का क्लाइमैक्स ट्रेन वाला सीन है वो दो तीन शॉर्ट्स इस फिल्म में ऐसे हैं जहाँ पे पर्टिकुलरली बहुत मज़ा आता है, खास तौर पर बहुत मज़ा आता है। उसके अलावा फिल्म में कॉमेडी अच्छी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि शुरू से लेकर एंड तक कॉमेडी ही कॉमेडी हो। अच्छे खासे एरर्स हैं इस फिल्म में। सबसे पहली बात तो ये है कि मूवी में डेप्थ नहीं है, बहुत ज़्यादा इमोशन नहीं है एंड किसी भी तरह की इंटेंसिटी एक्साइटमेंट नहीं है। एंड यहाँ पर कहानी पर मैं आता हूँ, उसके बाद और चीज़ों पर आएंगे। तो कहानी यूँ है कि बचपन के तीन दोस्त हैं एंड Dhanush, Dodo, Pratik, Pinku and Ayush, तीनों दोस्त हैं। बचपन से ही वो गोना, Goa जाना चाहते हैं एंड क्यों? बेब्स इन बिकनीज देखने के लिए। भाई बीच पर जाकर वो बेब्स के साथ फुटबॉल खेलना चाहते हैं। एंड उसके बाद धीरे धीरे बड़े होते हैं एंड then पता चलता है कि एक न्यूयॉर्क में है, एक केपटाउन में है एंड दूसरा यही मुंबई में है जो झक मार रहा है। झक मारने के अलावा उसके पास कोई काम नहीं है। एंड फाइनली प्लान बनता है कि वो लोग विदेश से इंडिया आ रहे हैं एंड ये तीनों Goa जाएंगे ट्रिप पर। एंड उसके बाद चीज़ें यूँ हो जाती हैं, जो ट्रिप थी जहाँ पर वो फन मौज मस्ती करने जा रहे थे वो पूरी ऑफ the track चली जाती है। सब कुछ यहाँ पर उल्टा पुल्टा होने लगता है, जैसा सोचा था वैसा नहीं होता है। उसके बाद वो गैंगस्टर्स, ड्रग्स और दूसरी तरह की चीज़ों में फंस जाते हैं, उलझ जाते हैं। एंड वहीं पर जो गलतियाँ हैं, जो मिस्टेक्स हैं, उनकी वजह से कॉमेडी यहाँ पर उत्पन्न होती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। जब वो Goa में उस होटल में पहुँचे थे तो वही होटल जो चाबी उस बैग में मिली, बैग में रुपए थे एंड ट्रेन स्टेशन, तो वहाँ पर जब Pratik Gandhi के कैरेक्टर को Dhanush का कैरेक्टर डोडो उठाकर पटकता है, वो सीन भाई, उसके बाद Pratik Gandhi के कैरेक्टर में जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ वो अचानक से तोतला हो जाता है, तोतलाने लगता है। एंड भाई वो शॉट इस मूवी का मैं कहूँगा कि बेस्ट शॉट था। बहुत मज़ा आता है Pratik Gandhi को उस तोतले के किरदार में देखते हुए। भाई आप ये कहोगे कि ये क्या हो गया, ये कुछ ऐसा शॉट था जो आप चाहेंगे कि ये और लंबा होता या, या मतलब आपको दोबारा देखने का मन करेगा। ये कुछ ऐसा शॉट था इस फिल्म का। एंड वैसे ही जो क्लाइमैक्स में ट्रेन में जो हुआ, वो जो कैरेक्टर Divyenndu का जो कैरेक्टर है जिसका नाम Dhanush है मूवी में डोडो, वो कहता भी है कि तुम लोगों के जूते जूते को लेकर वो सवाल उठाता। मतलब मैं बताऊंगा नहीं कि क्या हुआ कैसे हुआ, लेकिन जूते वर्ड मैंने कहा है तो आपको याद रहेगा कि वहाँ पर क्या हुआ था। उसके अलावा फिल्म में और कुछ शॉट्स हैं जब Dhanush सॉरी Pratik Gandhi का कैरेक्टर Pratik Garodia जब ड्रग्स के बाद उसके साथ जो भी ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, सड़क पर वो पहुंचता है एंड जो जो कुछ भी वो कर रहा था वो कुछ काफ़ी अच्छा था। एंड उसके अलावा यहाँ पर शुरुआत में ये चीज़ थी मुझे बहुत बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बहुत ज़्यादा बेतुकी बाहियात या यूँ कह लो कि घटिया थी, बिल्कुल मतलब अच्छा नहीं था वो।
बात ये थी कि ये तीनों मतलब बड़े हो चुके हैं, बचपन के दोस्त थे, बड़े हो चुके बड़े हो चुके हैं, एक कार में बैठे हुए हैं एंड वो लोग फाइनली ये कहते हैं कि घर वालों से परेशान हो गए, घर वाले परमिशन नहीं दे रहे हैं, हमें अपना डिसीजन लेना है, अब हम बड़े हो गए हैं। तो शॉर्ट में वो ये कहते हैं कि हमें Goa जाना है एंड भाड़ में गए पेरेंट्स, मुझे Goa जाना है। तो ये कुछ गलत हुआ, मतलब भाड़ में गए पेरेंट्स का क्या मतलब होता है, ये कुछ अच्छा नहीं हुआ। एंड उसके बाद जैसे ही वो गियर डालता है, एक्सेलरेट एक्सेलरेटर दबाता है, क्लच छोड़ता है एंड उसके बाद वो गाड़ी जाकर सीधी एक पोल में घुसती है एंड एक गाड़ी में से निकलकर दूर जाकर गिरता है। तो वहाँ पर अचानक से थोड़ी हंसी आ गई। एंड एक शॉट और था, और Divyenndu का जो कैरेक्टर है वो कुछ भी नहीं है, उसके पास कुछ भी नहीं, लेकिन दिखाने के लिए अपनी उसने सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर एक बहुत बड़ी ज़िंदगी बना ली है, मतलब दूर दूर घूम रहा है, एवरेस्ट पर है, उसका पेंट हाउस है, मतलब दिखावे वाली दुनिया, लेकिन रियल में उसके पास कुछ भी नहीं है। तो फाइनली उसके दोस्त लोग आते हैं, उनसे कहते हैं कि रियल इंडिया को एंजॉय करते हैं, ट्रेन में चलते हैं। एंड रेलवे स्टेशन वाला जो शॉट था वो कहता भी है कि one of the most scenic view in the world, train से जाएंगे Goa एंड पहाड़ियाँ एंड टनल्स एंड अच्छी अच्छी जगह देखने को मिलेंगी। तो Pratik Gandhi का कैरेक्टर ये कह देता है, अबे रात को अंधेरे में तू सीनिक ब्यूटी और टनल क्या टॉर्च जला के दिखाएगा। अचानक से कुछ अच्छा कॉमेडी के नाम पर हो गया। उसके अलावा यहाँ पर Nora Fetehi की भी एंट्री होती है। Nora Fetehi का भी जो भी है आधा पौना वो अच्छा लगे, लेकिन बात ये है इस फिल्म में कि पूरी तरह से हुक एंड वो करके जकड़ के नहीं रख पाती। ये ऐसा नहीं होता कि पूरी तरह से आपको बांध कर रखे मूवी एंड जहाँ पर भी कॉमेडी हो रही वहाँ पर आपको जोर जोर से हंसी आए, हंसी आती लेकिन कुछ शॉर्ट्स में। एंड एक फिर मोमेंट ये भी आता है कि आप मूवी से डिस्कनेक्ट हो जाओगे, डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। एंड इस मूवी को लिखा है, डायरेक्ट किया है, डायलॉग लिखे हैं, स्क्रीन प्ले लिखा है कुणाल खेमू ने एंड ये उनका डायरेक्टोरियल डेब्यू था। तो भाई उनका जो डायरेक्शन है वो मुझे अप टू मार्क नहीं लगा। वो कहीं कहीं मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम ये कह लो कि इस मूवी में जो आपको बांध कर जकड़ कर एंगेज करके रख पाता है वो है मूवी की कॉमेडी एंड कहानी भी उन्होंने ही लिखी है जो कि कुछ खास अच्छी है नहीं। एंड मैं ये सोच रहा था, मतलब सोचना नहीं, ये मेरा टेक है कि इस मूवी में ड्रग्स गैंगस्टर्स वाली चीज़ें ना होती लेकिन एक अच्छी कॉमेडी फिल्म होती तो ये अच्छा हो सकता था, लेकिन उन्होंने ड्रग्स एंड वो सारी चीज़ें घुसेड़ दी तो जो मुझे पसंद नहीं आया है ऑनेस्टली स्पीकिंग। तो कॉमेडी अच्छी हो सकती थी एंड अच्छी है भी, लेकिन पूरी तरह से नहीं है। डायरेक्शन, राइटिंग, स्क्रीन प्ले पूरी तरह से आपको जकड़ के हुक एंड बुक करके नहीं रख पाता, लेकिन जब कॉमेडी आती है तो आप मूवी में पूरी तरह से इन्वेस्टेड हो रहोगे, इन्वेस्ट हो जाओगे। एंड उसके बाद एक शॉट और था जब एक कैरेक्टर Nora Fetehi को उठा के पटक देता है, अचानक से वहाँ पर कुछ कॉमेडी हो गई, अचानक से वहाँ पर थोड़ा मज़ा आया। तो ये सारी चीज़ें इस फिल्म में हैं। बाकी ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे। कॉमेडी सॉरी कॉमेडी अच्छी है, एक्टिंग काफ़ी अच्छी है, काफ़ी मज़ा आता है तीनों को देखकर। लेकिन Pratik Gandhi का वो कैरेक्टर जब वो अचानक से बदलाव आते हैं उस कैरेक्टर में कोकेन की वजह से, तो वो मुझे कुछ काफ़ी अच्छा लगा। एंड ये सारी चीज़ें इस फिल्म में हैं। बाकी तो क्या ही कहूँ कि मैंने क्या बहुत कुछ खास नहीं देखा है। ये सारी चीज़ें एक्साइटमेंट हो सकती थी फिल्म में एंड कुछ ऐसा हो सकता था जो आपको पूरी तरह से स्टार्ट से लेकर एंड तक हुक एंड बुक करके जकड़ के रख पाता। थोड़ी बहुत थ्रिल भी हो सकता था क्योंकि चीज़ें ऐसी गैंगस्टर्स हैं, काफ़ी कुछ वहाँ पर हो सकता था। तो ये सारी चीज़ें। बाकी एक्टिंग भी पर मैं आता हूँ तो ए भाई Divyenndu हो, Pratik Gandhi हो, Avinash तिवारी हो या फिर Nora Fetehi हो एंड एक कैरेक्टर और है मेंडोजा भाई एंड उसको प्ले किया है उपेंद्र लिमये ने। उनको हमने एनिमल में देखा था, वो shot salute to the champion, वो जो वो जो गन लेकर आया था, वॉर मशीन जो लेकर आया था वो कैरेक्टर। तो वो लगभग एक्टिंग सभी की ही यहाँ पर काफ़ी अच्छी। तो इन द एंड मैं ये कहूँगा कि फ्री हैं तो देख सकते हैं। बाकी डायरेक्शन, राइटिंग, स्क्रीन प्ले उतना अच्छा नहीं है, उतना तगड़ा नहीं है। बाकी कॉमेडी अच्छी है, एक्टिंग अच्छी है, तो आपके ऊपर है, फिफ्टी फिफ्टी है। फ्री हैं, देखना चाहते हैं तो देख लें, वरना स्किप भी कर सकते हैं। कुछ भी बहुत नया नहीं है इस फिल्म में, बस जो मुझे अच्छा लगा वो एक्टिंग और कॉमेडी ही है। Just two and half star out of five इस मूवी के लिए। बाकी जो एक दो ट्विस्ट एंड टर्न्स भी थे, जैसे Divyenndu भट्टा सॉरी Divyenndu का जो कैरेक्टर है वो अचानक से Nora Fetehi और Avinash तिवारी की जो सेटिंग होने वाली थी वहाँ पर जाकर एक टांग हटा देता है, निशा का नाम लेता है एंड फिर चीज़ें थोड़ी ख़राब हो जाती हैं। एंड क्लाइमैक्स में ट्रेन वाला जो शॉट था वहाँ पर एक ट्विस्ट भी था, तो उसके लिए एक ट्राई दे सकते हैं, आपकी मर्जी है। बट वरना मैं तो यही कहूँगा कि एक बिलो एवरेज कॉमेडी फिल्म है जो उतनी अच्छी नहीं है। सो ये सारी चीज़ें two and half star out of five इस मूवी के लिए। दस में से अगर आप लोग पूछें केवल five point five stars out of ten इस मूवी के लिए चाहें तो फैमिली के साथ देख सकते हैं, लेकिन मैच्योर ऑडियंस के साथ, बच्चों के साथ नहीं देखनी चाहिए क्योंकि कुछ ड्रग्स हैं, एक दो हल्की फुल्की गालियाँ भी हैं। तो ये है, सो ये है, आपने मूवी देखी है लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। एंड मैं चाहूँगा कि कुणाल खेमू का जो डायरेक्शन है उसमें वो थोड़ा और सुधार करें और अच्छा हो सकता था। राइटिंग ज़रूरी नहीं कि आप सभी चीज़ें खुद ही लिख लो, मूवी में क्रेडिट्स में story, screenplay, dialogue written and directed by Kunal Khemu ऐसे करके लिख के आता है, इतने लंबे क्रेडिट्स। तो ये है, थोड़ा अच्छा काम करना चाहिए था। सो ये सारी चीज़ें हैं आपके ऊपर है, देखी है लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, video and this is NiteshAnand signing off, thank you.